हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं राहुल मिश्रा स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल online education में। तो फ्रेंड्स, आज है 9 जुलाई 2020 और 9 जुलाई 2020 से करंट अफेयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हें मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, जो कि आपके आने वाले exam air force group Y, navy S S R double A, M R, coast guard और यदि आप किसी भी वन डे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो उसके हिसाब से काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपने आज के सेशन को। तो हमारा आज का पहला प्रश्न है कि the world's first gold plated hotel has been opened at which city in Vietnam, यानी वियतनाम के किस शहर में दुनिया का पहला गोल्ड प्लेटेड होटल खोला गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हनोई, जो कि ऑप्शन नंबर वन है। ऑप्शन नंबर वन हनोई में ही हनोई में ही दुनिया का पहला गोल्ड प्लेटेड होटल खोला गया है। और इस होटल की खासियत है कि इस होटल की जो इमारत है उसके बड़े हिस्से को लगभग एक टन सोने से ढक दिया गया है। इसकी golden cutlery, cup, toilet seat और एक इन्फिनिटी पूल भी है जो कि गोल्ड प्लेटेड है। अब यह वियतनाम में खोला गया है तो वियतनाम के बारे में जान लेते हैं। वियतनाम वियतनाम की कैपिटल कहाँ है? हनोई। वियतनाम के राष्ट्रपति कौन है? गुयेन फू ट्रोंग जी वियतनाम के राष्ट्रपति हैं। वियतनाम की करेंसी क्या है? तो वियतनामी डोंग वियतनाम की करेंसी है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। हमारा क्वेश्चन नंबर दो है कि in July 2020 the Sanskrit school has been inaugurated in which of the following countries, यानी जुलाई 2020 में संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस देश में किया गया? आपके ऑप्शन है चाइना, नेपाल, पाकिस्तान और फोर यूएसए। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो चाइना, सॉरी नेपाल। नेपाल में ही नेपाल में ही संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन किया गया है। तो नेपाल के इलम नामक स्थान पर, नेपाल के इलम नामक स्थान पर संस्कृत विद्यालय का स्थापना किया गया है। अब यह नेपाल में किया गया है तो नेपाल के बारे में जान लेते हैं। तो नेपाल नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू है। नेपाल के प्रेसिडेंट कौन है? तो नेपाल के प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी जी हैं। नेपाल के पीएम कौन है? तो नेपाल के पीएम के पी शर्मा ओली हैं। और नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया नेपाल की करेंसी है। तो प्रश्न, इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अब बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, CBSE has rationalised the syllabus up to how much percent for classes nine to twelve to make up for the academic loss during COVID nineteen lockdown, यानी सीबीएसई ने कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के दौरान शैक्षणिक अनु सॉरी शैक्षणिक नुकसान के लिए नौवीं और बारहवीं कक्षा के लिए पाठ्यक्रम को कितने प्रतिशत तक कम किया है? नौवीं से बारहवीं कक्षा के लिए पाठ्यक्रम को कितने परसेंट तक कम किया है? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री, तीस परसेंट तक सीबीएसई ने अपने सिलेबस को कम कर दिया है नौवीं से बारहवीं कक्षा के लिए।
तो फ्रेंड्स, अब यहाँ सीबीएसई ने कम किया है, तो सीबीएसई के बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा है। तो चलिए फिर से सीबीएसई आया है तो इसके बारे में मैं फिर से आपको बताता हूँ कि सीबीएसई, सीबीएसई का फुल फॉर्म क्या होता है, central board of secondary education. इसकी स्थापना 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी, जो कि आज से लगभग सत्तावन साल पहले है। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके चेयरपर्सन कौन है, मनोज आहूजा जी है, सीबीएसई के चेयरपर्सन। तो फ्रेंड्स, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आएगा उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, जो आपके स्टैटिक जीके को काफ़ी स्ट्रॉन्ग करेगी। क्योंकि मैंने सीबीएसई को पहले ही बता रखा था, लेकिन फिर भी आया तो फिर भी आपका रिवीजन हो जाए इस ख्याल से मैंने बताया। अब क्वेश्चन नंबर 4 है कि the World Bank will provided how many dollar to enhance support of rejuvenating the Ganga, यानी, यानी विश्व बैंक गंगा के कायापलट के लिए समर्थन बढ़ाने के लिए कितने मिलियन प्रदान करेगा, यानी गंगा की कायापलट के लिए विश्व बैंक भारत को कितने मिलियन देगा। तो विश्व बैंक भारत को 400 मिलियन, अ, रुपए गंगा की कायापलट को बदलने के लिए देगा। अब यह राशि विश्व बैंक देगा। तो विश्व बैंक, विश्व बैंक के बारे में जान लेते हैं। तो विश्व बैंक अर्थात वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1944 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी, जो कि आज से लगभग 76 साल पहले है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है, जो कि यूएसए में है। इसके एमडी और सीईओ कौन है? इस, अ, वर्ल्ड बैंक के एमडी और सीईओ अंशुला कांत जी हैं। और प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मलापास जी है। प्रे-, प्रेसिडेंट, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट डेविड मलापास जी हैं। तो ये जो मैं आपको स्टैटिक जीके के फैक्ट बताता हूँ, इन्हें आप बड़े अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और आपका स्टैटिक जीके जितना स्ट्रांग होगा तो आपको मोटिवेशन भी मिलेगी। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। क्वेश्चन नंबर 5 है, in July 2020 who has become the highest paid celebrity of Instagram, यानी जुलाई 2020 में कौन इंस्टाग्राम पर सबसे अधिक भुगतान पाने वाला सेलिब्रिटी बन गया है? ऑप्शन नंबर 1 शाहरुख खान, 2 ड्वेन जॉनसन, 3 क्रिस्टियानो रोनाल्डो और 4 विराट कोहली। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 ड्वेन जॉनसन। ड्वेन जॉनसन जो है यह इंस्टाग्राम पर हाईएस्ट, हाईएस्ट पेड सेलिब्रिटी बन गए हैं। और आपको बता दें कि यह अपने एक पोस्ट के लिए seven point six crore, seven point six crore रुपए लेते हैं अपने एक पोस्ट के लिए। तो ये हाईएस्ट पेड सेलिब्रिटी इंस्टाग्राम के बन गए हैं कौन? Dwayne Johnson. अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 है कि when is world chocolate day celebrated, यानी विश्व चॉकलेट दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व चॉकलेट दिवस 7 जुलाई को मनाया जाता है। और यह विश्व चॉकलेट दिवस सबसे पहली बार 2009 में मनाया गया था। उसके बाद हर साल 7 जुलाई को विश्व चॉकलेट दिवस मनाया जाता है। बट और आपको बता दें कि चॉकलेट दिवस एक बार वैलेंटाइन वीक में भी आता है और यह वर्ल्ड चॉकलेट डे है, ठीक ना। तो वर्ल्ड चॉकलेट डे कब मनाया जाता है? 7 जुलाई को। क्वेश्चन नंबर 7 है कि which of the following countries is ranked thirty fourth in the global real estate transparency index, यानी विश्व, अ, वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता सूचकांक में 34वां स्थान पर निम्न में से किस देश को रखा गया है? आपके चार ऑप्शन है नेपाल, दो चाइना, तीन इंडिया और चार यूएसए। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हमारा प्यारा भारत है, जो कि real estate global real estate transparency index में चौंतीसवां रैंक लाया है। तो चौंतीसवां रैंक भारत लाया है। तो आप सोच रहे हैं कि पहला रैंक क्या कौन लाया है? तो पहला रैंक हमारा जो ऑप्शन नंबर फोर है यह यूएसए लाया है। और दूसरा रैंक हमारा हो जाएगा, दूसरे पर हमारा ऑस्ट्रेलिया है, जो कि यह global real estate transparency index में लाया है। तो पहला रैंक कौन किसका है? यूएसए का। दूसरे पर कौन है? ऑस्ट्रेलिया। चौंतीसवें पर कौन है? इंडिया। और अपना जो चाइना, जिसका एलएसी के साथ विवाद चल रहा है, चाइना यह हमसे एक पायदान ऊपर यानी दो पायदान ऊपर बत्तीसवें रैंक पे है। दो पायदान ऊपर बत्तीसवें रैंक पे है global real estate transparency index में। और पाकिस्तान, जिसके साथ हमारा हमेशा विवाद चलते रहता है, तो ये पड़ोसी देश हैं, इनके बारे में भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो पाकिस्तान का रियल एस्टेट ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स में तिहत्तरवां स्थान रहा है। तो नंबर वन पर कौन है? यूएसए, दो पर ऑस्ट्रेलिया, अपना प्यारा भारत चौंतीसवें पे, चाइना बत्तीस पे और पाकिस्तान तिहत्तर नंबर स्थान पे कायम है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, the US has officially announced its separation for from which of the following organisations. यानी अमेरिका ने निम्न में से किस संगठन से आधिकारिक रूप से अलग होने की घोषणा कर दी है? आपके ऑप्शन है डब्ल्यू एच ओ, दो I am F, तीन इंटरपोल और चार नाटो। तो अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से आधिकारिक रूप से अलग होने की घोषणा कर दी गई है। अब अमेरिका ने डब्ल्यू एच ओ को एक पत्र लिखा है जिसमें वह अपनी सदस्यता इससे वापस लेना चाहता है और इस पत्र के कारण वह यानी कि अमेरिका 6 जुलाई 2021 के बाद से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का सदस्य नहीं रहेगा। अब यह अमेरिका ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को खत लिखा है अपनी सदस्यता वापस लेने के लिए। तो अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में जान लेते हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना सेवन अप्रैल यानी कि सात अप्रैल 1948 को की गई थी, जो कि आज से लगभग बहत्तर साल पहले है। और इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में यानी स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है और इसके डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम इसके डायरेक्टर जनरल है। तो फ्रेंड्स, इस पर से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अगर फ्रेंड्स आपको हमारा सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर जरूर करें, ताकि आपके और भी स्टूडेंट्स करंट अफेयर्स को इम्प्रूव करके अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सके। यदि आप किसी भी वन डे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, उसके हिसाब से भी आपका यह सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। आज का हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, Recently which state government decided to upgrade the Dehing Patkai wildlife sanctuary as a national park. यानी हाल ही में किस राज्य सरकार ने डेहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है? आपके चार ऑप्शन है असम, दो पंजाब, तीन बिहार और चार हरियाणा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कि असम राज्य सरकार ने देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को एक राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड करने का निर्णय लिया है। तो आपके एग्जाम में आप क्वेश्चंस ऐसे भी आ सकते हैं कि देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ था, तो यह असम में था। इसको किस चीज़ में अपग्रेड कर दिया गया है, तो इसको एक राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड कर दिया गया है। अब इसको राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड करने से असम में कुल कितने राष्ट्-, राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी हो गई है, तो इसको यानी कि देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान में अपग्रेड कर देने से असम में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कुल मिलाकर छः हो गई है। इसके अलावा यानी देहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान में बदल दिया जाएगा। इसके अलावा पांच राष्ट्रीय उद्यान हैं, उनके नाम मैं आपको बताता हूँ, जो कि एक तो सबसे इम्पोर्टेंट है जिसे सबको याद रहनी चाहिए, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। यह कहाँ है? असम में है। उसके बाद आता है नामेरी राष्ट्रीय उद्यान। नंबर थर्ड पर है ओरंग राष्ट्रीय उद्यान। नंबर फोर पर है मानस राष्ट्रीय उद्यान। नंबर फाइव पर है डिब्रू साइखोवा राष्ट्रीय उद्यान और नंबर सिक्स पर हमारा हो जाएगा देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान। ये कुल मिलाकर असम में अब राष्ट्रीय उद्यान की संख्या छः हो गई है। तो अब यह असम, असम सरकार ने किया है। तो अब असम के बारे में जान लेते हैं। असम, असम की कैपिटल कहाँ है? असम की कैपिटल दिसपुर है और असम पूर्वोत्तर भारत का एक राज्य है। असम, असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है। असम के मुख्यमंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। और असम के गवर्नर कौन है? तो प्रोफेसर जगदीश मुखी असम के गवर्नर है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। अगर आपको मेरा सेशन पसंद आता है तो वीडियो को शेयर जरूर करें। क्वेश्चन नंबर टेन है, मैं आपको शेयर करने के लिए बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं अभी इस फील्ड में नया हूँ। अगर आप शेयरिंग के थ्रू व्यूज़ देखकर मोटिवेट करोगे तो मैं और अच्छे कंटेंट आपके लिए लाऊंगा। क्वेश्चन नंबर टेन है जो कि हमारे आज का आखिरी प्रश्न होगा कि which of which of the following app that was launched in West Bengal recently seek to be the alternate to the banned app Cam Scanner. यानी पश्चिम बंगाल में हाल ही में लॉन्च किया गया निम्न में से कौन सा ऐप प्रतिबंधित ऐप कैम स्कैनर का विकल्प है। अभी अभी भारत ने चाइना के उनसठ ऐप बैन किए थे, जिसमें एक बैन होने वाला ऐप कैम स्कैनर था जो कि बहुत ज़्यादा यूज में किया जा रहा था। तो इसी का एक अल्टरनेट बंगाल सरकार ने निकाला है, उसका नाम आपको बताना है, तो उसका नाम है सेल्फ स्कैन। सेल्फ स्कैन नाम का एक ऐप कैम स्कैनर के स्थान पर बंगाल सरकार ने लॉन्च किया है, जो कि कैम स्कैनर जिस तरह डॉक्यूमेंट्स को पीडीएफ में कन्वर्ट करता था, स्कैन करता था, वह सारे काम सेल्फ स्कैन करेंगे। बस अभी इसका अपग्रेड, अपग्रेड इस रूप में नहीं किया गया है कि यह हिंदी लैंग्वेज को भी पकड़ सके, या अभी केवल इंग्लिश लैंग्वेज के लिए ही काम करेगा सेल्फ स्कैन, या हिंदी लैंग्वेज में अभी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक ना। इसको फिर अपग्रेड किया जाएगा। अब यह पश्चिम बंगाल सरकार ने किया है, तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल के बारे में जान लेते हैं। तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की कैपिटल कहाँ है? कोलकाता। पश्चिम बंगाल के सीएम कौन है? तो पश्चिम बंगाल के सीएम हमारी ममता बनर्जी जी हैं, जो कि कभी रेल मंत्री भी रह चुकी थी। और हमारे रेल मंत्री की बात कर दी है मैंने, तो प्रेजेंट टाइम के रेल मंत्री कौन है? तो रेल मंत्री प्रेजेंट टाइम का पीयूष गोयल जी है। और चेयरपर्सन कौन है? तो रेलवे के चेयरपर्सन कौन है? वी के यादव, जो कि कल भी मैंने आपको बताया था। रेलवे के चेयरपर्सन कौन है? वी के यादव जी रेलवे के चेयरपर्सन है। तो सीएम कौन है वेस्ट बंगाल की? ममता बनर्जी। और गवर्नर कौन है? तो जगदीप धनखड़ जी वेस्ट बंगाल के गवर्नर हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने जा रहा हूँ। यह इंटरेस्टिंग फैक्ट क्रिकेट से रिलेटेड है। क्रिकेट क्रिकेट के 143 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि बिना दर्शक यानी बिना ऑडियंस का मैच होगा। क्रिकेट के 143 साल हो चुके हैं अभी तक क्रिकेट के स्टार्ट हुए, तो इसके क्रिकेट के 143 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि बिना ऑडियंस बिना दर्शक का मैच होगा, जो कि यह मैच वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच खेला जाएगा, जो कि यह एक टेस्ट मैच है। कोरोना वायरस के कारण 15 मार्च 2020 से कोई भी इंटरनेशनल मैच नहीं खेला गया है और अब जो यह टेस्ट मैच खेला जा रहा है वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच, यह बिना दर्शक का खेला जाएगा। यह क्रिकेट के 143 साल के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा। तो इससे भी आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकते हैं कि पहली बार बिना दर्शक का मैच किसके बीच खेला गया, तो यह इसका राइट आंसर हो जाएगा वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच खेला गया। और यह कब खेला गया, तो यह 8 जुलाई से इसे स्टार्ट किया गया, यानी कल से इसे स्टार्ट कर दिया गया है इस टेस्ट मैच को वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच। यह क्रिकेट के टेस्ट मैच खेला जा रहा है जो कि बिना दर्शक का खेला जा रहा है। अब आप इमेजिन कर सकते हैं अगर बॉल वो जो दर्शक दीर्घा में जाती है तो वहाँ पर फील्डर ही लाएंगे उठाकर या कोई होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में देना। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के टॉप टेन करंट अफेयर्स और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि मैं आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियो लाता रहूँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर कल की करंट अफेयर्स के सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।